Hello, hello.
ये जो पब्लिक है ये सब जानती है, पब्लिक है। ए बाबू ये पब्लिक है, पब्लिक।
गाजीपुर विधानसभा में हमारा कारवां पहुंच गया है। गाजीपुर सदर विधानसभा की बात करें तो यहाँ पे कोई भी विधायक अपनी जीत को दोहरा नहीं पाया है। अभी जो यहाँ से विधायक हैं वो प्रदेश सरकार में मंत्री भी हैं, संगीता बलवंत। 2022 में विधानसभा चुनाव होना है और गाजीपुर विधानसभा इसलिए भी खास है क्योंकि यहीं से उन्नीस सौ इक्यानवे में मुख्तार अंसारी ने अपना सियासी सफ़र शुरू किया था। विधानसभा चुनाव लड़ा था, लेकिन परिणाम उनके पक्ष में नहीं था, वो विधानसभा चुनाव हार गए थे। पब्लिक से उनके मुद्दे जानेंगे 2022 विधानसभा का कि इस बार पब्लिक का मुद्दा क्या है, माइंडसेट क्या है इलेक्शन को लेके, क्योंकि ये पब्लिक है सब जानती है। गाजीपुर सदर विधानसभा में पब्लिक से उनके मुद्दे जानेंगे, स्वास्थ्य, शिक्षा, सड़क, रोजगार, सुरक्षा पे उनसे बात करेंगे। यहाँ पे कुछ पब्लिक है, बगल में SP ऑफिस है, डीएम ऑफिस है, सभी ऑफिस यहीं पे है। लॉ एंड ऑर्डर पे बात करेंगे, पहले SP ऑफिस है क्योंकि प्रदेश में बुलडोजर बहुत चला है, विधानसभा में बुलडोजर गाजीपुर में कुछ खासी चला है मुख्तार अंसारी के पूरे ठिकानों पे।
बुलडोजर चला है तभी शांति है। सब लोग रोड पे रात भर दिन भर घूम रहे हैं। महिलाएं बड़े स्वाभिमान के साथ रोड पे चलती हैं। किसी की हिम्मत नहीं है कि छींटा कसी कर दे, उनकी गट्टा पकड़ सके। ये बुलडोजर की देन है।
यानी बुलडो यानी बुलडोजर चलने से लॉ एंड ऑर्डर,
यही बुलडो यही बुलडोजर नहीं चलता था तो यही गाजीपुर की सड़कों पर नंगा नाच हुआ करता था क्रिमिनल का। ये वो दिन भी हम लोगों ने देखा है। किसी माई के लाल में हिम्मत नहीं थी कि रोड पर निकल सके उस समय।
के बाद सात आठ बजे के बाद कोई लड़की इस रोड पे आपको दिख जाए फिर वो अचंभा ही होता था फिर। हाँ यही सीन है।
बुलडोजर चलने का ये असर हुआ कि लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त हो गया।
लाइन आर्डर की बात करें तो रेलवे स्टेशन पे जो क्या आता है महिलाएं क्या आता है सफ़र करती थी, वो क्या आता है खुल के आज सफ़र कर रही हैं और कह रही हैं कि वो वो पाँच साल में हम पायल नहीं पहन पहन पाते थे, हम लोग कान में झुमका नहीं पहन पाते थे और कब छिनैती हो जाए कब क्या हो जाए इसका कोई वो नहीं है। आज के डेट में आज के डेट में क्या आता है जो
लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त हो गया, यानी आपके कहने का मतलब बुलडोजर चला तो लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त हुआ।
जी हाँ, कानून व्यवस्था बहुत चुस्त है और अपराधियों का राज था। कोई ऐसा दिन नहीं रहता था कि एक विकेट नहीं गिरता था। एक, दो, चार, पाँच, सात सात विकेट गिरता था। कोई महीना बाकी नहीं था कि 25-30 लोगों की हत्या ना होती थी।
डेली छिनैती होती थी, डेली छिनैती थी होती थी और सोना चांदी वाले जो व्यापारी हैं वो अपने त्राही त्राही मचा चुके थे और आज के डेट में वो बहुत खुश हैं। दस बजे आठ बजे दुकान बंद करते हैं, आराम से घर पे जाते हैं और सोते हैं, चैन की नींद लेते हैं। ये
पहले लॉ एंड ऑर्डर, बाकी सबसे इधर से भी सवाल ले लेते हैं। लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त है?
अब देखिए, बहुतों की बात तो आप सुने हैं, लॉ एंड ऑर्डर तो इसके पहले बसपा की सरकार थी, उसमें भी जो है लोग कहते थे कि दुरुस्त है, और इस समय लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त है या नहीं है, अब चुनाव नज़दीक आ गया है और आपका चुनाव तय कर देगा कि आपने कितना काम किया है।
लॉ एंड ऑर्डर ये कह रहे हैं कि दुरुस्त है।
हम बता रहे हैं आपको, लाइन ऑर्डर की बात बता रहे हैं। लाइन ऑर्डर इतना खराब है कि थाने में डकैती हो रही है। मुकदमा नंबर नोट कीजिए, अपराध संख्या एक सौ अस्सी इक्कीस। हमारे भांजी की बैग गायब हुआ कचहरी में, कचहरी में गायब हुआ।
इस तरह का
सुने बता रहा हूँ, कचहरी में गायब हुआ और उसका बैग मिला जो है कि मिश्र बाजार में।
आज अपराधी आज अगर अपराध कर रहे हैं, अड़तालीस घंटे में बीते दो दिनों में उनको पकड़ा जा रहा है, उनके कड़ी से कड़ी सजा
मिला ने कानून व्यवस्था मजबूत है, आपका बैग मिल गया, कानून व्यवस्था मजबूत है तभी ना आपका बैग मिला।
अगर अगर माननीय वकील साहब का, अगर इन वकील साहब का अगर बैग खोया है या चुराया गया है तो प्रशासन इतना भाजपा में तगड़ा है कि इनका बैग मिल गया।
लॉ एंड ऑर्डर की बुलडोजर सरकार की बात हो रही थी तो उनका बैग चूंकि गायब हो गया, नहीं मिला। लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त है ना?
बिल्कुल दुरुस्त है साहब, सब लोग सुरक्षित हैं और कोई भेदभाव नहीं है यहाँ।
कानून व्यवस्था कैसा है?
यहाँ का कानून व्यवस्था गाजीपुर का जब से योगी सरकार आए हैं वो बहुत ही चुरुस्त, दुरुस्त और चुरुस्त है। और इवन रात में तीन बजे भी इवन कोई भी लड़की अकेले भी सड़क पे चल सकती है और उसके ऊपर कोई परेशानी नहीं, किसी तरीके का कोई रंगदारी नहीं, कोई चुनौती नहीं, कोई परेशानी नहीं है।
आपका नाम क्या है?
मेरा नाम जिया कादिर है।
ये ये बात होती है कि जो अल्पसंख्यक है वो तो समाजवादी पार्टी के साथ जा रहे हैं, समाजवादी हैं, योगी सरकार उनके साथ नहीं आएंगे, हिंदुत्व की बात होगी, तो अल्पसंख्यक क्या मतलब योगी सरकार के लॉ एंड ऑर्डर से खुश है?
बिल्कुल, अल्पसंख्यकों को कोशिश भी करनी चाहिए जो कि उनका झुकाव मतलब Akhilesh Yadav की तरफ से रहता है, उनका Akhilesh Yadav की तरफ से झुकाव बहुत ही गलत है। उन्होंने हमेशा एक जाति एक बिरादरी के पे ही काम किया है, यादवों के अलावा उनको किसी चीज, किसी बिरादरी किसी जात नहीं दिखाई देती है। वो हमेशा इवन हमारे मोहल्ले में दस मुस्लिम आवा, प्रधानमंत्री आवास मिले हैं, ठीक है, उनके सरकारों में आवंटित होता था पैंतीस मकान, तो मुश्किल से पांच जुगाड़ से बहुत मुश्किल से मिला करते थे।
सवाल इसी पे है, मतलब अभी एक आरोप लगता है कि प्रदेश में जो सरकार है वो दो चश्मे से दो धर्म को देखती है, तो क्या आप इस बात को मानते हैं?
बिल्कुल नहीं,
क्योंकि आपने आवास की बात की इसीलिए मैंने इस चीज़ का जिक्र किया। तो क्या ऐसा है, क्योंकि एक तरफ आरोप एक पार्टी लगाती है कि जो अभी प्रदेश में सरकार है वो दो चश्मे से दो धर्म को देखती है।
देखिए, हिंदुस्तान एक हिंदू बहुल देश है, ठीक है, इसमें जाहिर सी बात है हिंदू मेजॉरिटी में है, मेजॉरिटी में होते हुए भी यहाँ के अल्पसंख्यक, अगर हम किसी और देश से तुलना करें, यहाँ के अल्पसंख्यक जितना यहाँ इनकी स्थिति मजबूत है और फ्री फ्रीली जो काम करते हैं, कोई दबाव नहीं है, कोई इवन इस सरकार ने भी पाँच साल में पाँच साल में कोई भेदभाव नहीं किया, कोई राशन का काम, राशन पाँच महीने में दो बार मिल रहा है, इसमें कोई भेदभाव नहीं है।
आपको मेरी बात करने का हाँ। जल्दी जल्दी बात रखिए। हाँ, अब बाकी लोग से बात करें, लॉ एंड ऑर्डर से बात कर रहे थे हम, कहीं और मुद्दे पे चले गए। लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त है?
बिल्कुल सारी मतलब यहाँ मैं कम से कम बीस साल से देख रहा हूँ कम से कम। और लॉ एंड ऑर्डर की बात करिए तो पूरे देश में मुझे लगता है इस समय जो माहौल बना है ये एक क्रांतिकारी परिवर्तन है। अभी आप हाँ हाँ हमारे हमारे प्रदेश का और ज़िले का भी बहुत अच्छा है।
मतलब जल्दी जल्दी बात रखिए थोड़ा।
इससे
मतलब बहुत दुरुस्त है, ठीक है, दुरुस्त है।
हाँ, लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त है। अभी आप कैमरा इधर अगर करें तो दिख जाएगा आपको कितने बाइक्स, मतलब आपको एक दो ही बाइक मिलेंगी जिन पर हेलमेट और मास्क ना हो। यहाँ तो मास्क बहुत कम लोग लगाए हैं, लेकिन मैक्सिमम लोग आपको मास्क लगाए दिखेंगे और हेलमेट लगाए दिखेंगे। ये लॉ एंड
आपने मास्क का बात किया तो हम जिक्र कोरोना का करते हैं, कोविड के दौरान का करते हैं। कोविड के काल में जब सेकंड वेव था या थर्ड वेव अभी जो चल कह रहे हैं अभी है, तो इसमें स्वास्थ्य व्यवस्था कैसी है?
बहुत बेहतर थी, बहुत बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्था थी योगी सरकार में। इससे बेहतर क्या चाहिए?
अगर अभी ऐसा हो कि किसी को हॉस्पिटल में कोई जाता है तो डॉक्टर मिलते हैं?
देखिए, सबसे पहली बात यहाँ पे ये है कि पूर्व की सरकारों ने जो है स्वास्थ्य व्यवस्था स्वास्थ्य व्यवस्था को खोखला कर दिया था कि कोरोना जैसे वैश्विक महामारी से लड़ा जाए। किसी भी उत्तर प्रदेश अस्पताल में जो है ऑक्सीजन प्लांट नहीं थे। गाजीपुर में जो है ऑक्सीजन प्लांट नहीं थे, बनारस से जो है ऑक्सीजन आता था, लेकिन आज गाजीपुर के
मैं अभी आपसे पूछ रहा हूँ कि डॉक्टर मिलते हैं कि नहीं स्वास्थ्य विभाग में अगर जाने पे?
बिल्कुल।
बत्तीस डॉक्टर इस समय जी बैठते हैं।
अच्छा, बत्तीस डॉक्टर बैठते हैं
टाइमली बैठते हैं सर, टाइमली सब।
अभी कुछ अभी कुछ दिन पहले ही हमने देखा था कि यहाँ पे कूल्हे का ऑपरेशन हुआ था मेडिकल कॉलेज में, यहाँ के डॉक्टर ने सफल ऑपरेशन किया था, जो कि एक कीर्तिमान बना है गाजीपुर में पहली बार। और रही बात चिकित्सा की बात हो रही है तो मेडिकल कॉलेज यहाँ खुल गए हैं। मेडिकल कॉलेज में इस बार भर्तियाँ भी हो रही है, नए नए डॉक्टर आ रहे हैं पढ़ने के लिए, सीटें बढ़ी हैं।
यानी अगर अगर कुछ हो, अगर किसी की तबीयत खराब हो जाए तो दवा लिखा जाए तो अंदर से मिलता है कि बाहर से?
बिल्कुल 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 दवा मिल जाती है। और जन आरोग्य केंद्र।
अंदर से मिलती है, कोई दिक्कत
यहाँ जन आरोग्य भी औषधि चलता है, प्रधानमंत्री आरोग्य का दवा चलती है और क्या अंदर अंदर मिलता है, बाहर।
सर, जो दवाएं अंदर से फ्री ऑफ कास्ट जनता को मिलनी चाहिए वो तो मिलती है। साथ ही साथ अगर जो दवाई उनके यहाँ यदि उपलब्ध नहीं होती है तो प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र खोला गया है, जिसमें कि सब सस्ते दामों पर हम लोगों को दवाएं मिल रही हैं। जबकि सपा और बसपा सरकार में क्या था कि वहाँ एक भी दवा नहीं मिलती।
सरकार की बात ना करिए, पब्लिक की बात कीजिए, मतलब दवाएं मिल रही हैं, सरकार पे आरोप मत लगाइए अभी, मतलब पाँच साल में काम हो रहा है, हुआ है।
हंड्रेड परसेंट मिल रहा है सर। नहीं सर, बहुत अच्छा काम हुआ है सर।
देखिए, जो गरीब थे जिनको इलाज में दिक्कत होती थी, आयुष्मान कार्ड के माध्यम से उनके पाँच लाख का जो इंश्योरेंस मिला और जो सरकारी अस्पताल में जहाँ पे इलाज नहीं मिला है वहाँ पे वो गरीब जाकर जो है मुफ्त में इलाज कर रहे हैं, कैशलेस इलाज कर रहे हैं।
चलिए, आप लोग सभी लोग को लग रहा है कि मतलब पाँच साल के काम बहुत अच्छे हैं। तो एक चीज़ और मुझे बताइए, महंगाई इस बार चुनाव में मुद्दा रहेगा क्या?
बिल्कुल मुद्दा रहेगा, महँगाई रहेगी और रोज़गार जो है सर्वोपरि मुद्दा रहेगा। देखिए, जब भी कोई बच्चा पढ़ता है तो उसका एक मूल उद्देश्य होता है कि वह कहीं रोज़गार प्राप्त करे। और जहाँ तक गवर्नमेंट की बात है तो रोज़गार के मामले में पूरी तरह से फेल है। आप कहते हैं कि हमने इतने रोज़गार दे दिए, लेकिन वो जो है।
और महँगाई बात हो रहा है, महँगाई मुद्दा है क्या?
देखिए, वैश्विक महामारी रही है जिससे महाबंदी थी, जिस कारण जो है पेट्रोल डीजल के लोग विपक्ष जो है आरोप लगा रहे हैं। ये पेट्रोल डीजल क्यों बढ़ा? जो सरकारी कर्मचारी जो नियमित कर रहे हैं तो सरकार ने उन्हें जो है समय से वेतन दिया है। पूर्व के सरकार में तो हमने देखा है कि जो है सरकारी कर्मचारी तीन तीन चार चार महीने तक जो है धरना प्रदर्शन करते।
चलिए ठीक है, मतलब महँगाई मुद्दा नहीं है आप लोग,
सर महँगाई होनी चाहिए थी, पर ये भाजपा सरकार जो है महँगाई देखा जाए तो कुछ भी नहीं है, बिल्कुल सस्ता चल रहा है। इसलिए क्योंकि दो साल जो महामारी आई हुई है इतनी बड़ी देश लेवल पर हमारे, अगर बाकी सरकार रही होती तो आज लोग भीख मांगते नजर आते हमारे रोड पे, जबकि यहाँ पर
को, कोविड के कारण ये महँगाई है।
बिल्कुल।
रोजगार और महँगाई तो बाद का मुद्दा है, उससे पहले का मुद्दा है शिक्षा। गाजीपुर में विद्यार्थी दसों सा, दस साल से अधिक हो गए मांग कर रहे हैं एक विश्वविद्यालय का। आज तक गाजीपुर को एक भी विश्वविद्यालय नहीं मिला। हम चाहते हैं और सभी स्टूडेंट्स की तरफ से ये आपके चैनल के थ्रू बताना चाहते हैं, हम भी BJP सपोर्टर हैं। BJP के वोटर्स जो हैं वो ऐसे हैं समुद्र की तरह हैं तो बहुत ज़्यादा, लेकिन रहते एकदम शांत हैं, ठीक ना, नदी नालों की तरह नहीं जो कल कल करते रहते।
अभी तो मतलब विधायक जो थे वो BJP के ही यहाँ पे बी, बी, मतलब BJP के पास कमान थी। पहले यहाँ से जो सांसद थे वो मंत्री भी रहे, इस समय गवर्नर हैं, मतलब एलजी हैं। तो क्या, तो आखिर ऐसी क्या कमी रह गई कि यहाँ पे विश्वविद्यालय नहीं आया?
अब हम कोई पॉलिटिशियन तो है नहीं,
स्टूडेंट हो, तुम्हें क्या लगता है नेतृत्व तो तुमने दिया, मतलब जिसको ऐसा था कि जिसको चाहा वो आया, तो फिर बात क्यों नहीं हुई?
हाँ जरूर स्टूडेंट्स ने तो खून से लेटर भी लिखा है मंत्रियों को, लेकिन अभी तक मेडिकल कॉलेज मिल गया है। हम उम्मीद
ऐसा क्यों लगता है
मनोज
करेंगे कि अगली
विश्वविद्यालय के?
सिन्हा, मनोज सिन्हा जी अगर रहे होते तो गाजीपुर दिल्ली के मुकाबले में हम लोग दिल्ली के मुकाबले खड़े रहे होते। ये हमारे साथ नाइंसाफ़ी गाजीपुर की जनता ने किया, जो जात और धर्म में बांट करके मनोज सिन्हा जी को हराया। इसका दुख आज भी गाजीपुर झेल रहा है, नहीं तो गाजीपुर विश्व स्तर पे आज उनका डंका रहा होता।
बताना चाहूँगा सर कि आज गाजीपुर की जनता मनोज सिन्हा यदि हार गए हैं तो जो हमारे विपक्षी प्रत्याशी जो जीते हुए हैं वो जीतने के बावजूद भी वो नाराज हैं, वो पछता रहे हैं कि गाजीपुर का विकास आज 20 साल पीछे चला गया। मैं सर बताना चाहूँगा कि जहाँ तक खून का भाई साहब ने बताया कि लेटर लिखा गया था, वो सपा और बसपा सरकार में खून के लेटर से मैं हम लोगों ने खुद लिखा था लेटर और दिया गया था वहाँ शासन प्रशासन लेवल पर। लेकिन मैं इनसे पूछना चाहता हूँ कि सपा और बसपा सरकार ने अभी तक क्यों नहीं यूनिवर्सिटी लाया? आज पाँच साल योगी जी की सरकार आई है तो इन लोगों को चाह रहा है यूनिवर्सिटी होना चाहिए, वो भी दिन दूर नहीं है जब यूनिवर्सिटी आ जाएगी। इस बार सरकार यदि बनती है तो हम सभी शिक्षार्थियों को
मैं पंद्रह बीस सालों की बात कर रहा हूँ, किसी पर्टिकुलर पार्टी की बात नहीं कर रहा, मैं स्टूडेंट्स की बात कर रहा, कोई भी पार्टी हो, यूनिवर्सिटी मिलनी चाहिए बस।
स्टूडेंट है तो स्टूडेंट अपनी मांग करेगा ना, उसे चाहिए यूनिवर्सिटी, पढ़ने के लिए बाहर ना जाना पड़े।
जो जो मानक है यूनिवर्सिटी बनाने के लिए उतने महाविद्यालय गाजीपुर में नहीं चलते हो, बस पढ़ने पर चलते हैं और नकल होते हैं और डिग्रियाँ बांटी जाती हैं। ये मुलायम सिंह यादव ने पूरे पूरे डिग्री कॉलेज
नकल विहीन हुआ कि नकल ही हो रहा है?
हो गया।
हो गया। अब मैं बताऊं, कोई भी क्या कहता है, परीक्षाएं हो रही है तो
नकल विहीन हो गया है। दस दस हजार रुपया बच्चों से पैसा लेते थे, नकल मरवाते थे, समझे, और आ, उनको डिग्रियां देते थे।
ठीक है,
और आज जो बच्चे उनके काल में नौकरी पाए, और सोच लीजिए कुछ नहीं आता है उनको।
ठीक है, आप बिंद हम चौराहे के दूसरे हिस्से में चलते हैं, पब्लिक से और मुद्दे जानते हैं, पब्लिक से बात करते हैं, चुनावी मुद्दे समझते हैं कि आखिर इस बार किन मुद्दों पर विधानसभा चुनाव होगा। विधानसभा चुनाव 2022 को लेकर पब्लिक का मूड जानने हम यहाँ पे हैं। इस समय सदर मार्केट है गाजीपुर का और ये पुराना नगर पालिका है, सीढ़ियों की अलग कहानी है, इतिहास से जुड़ा है। यहाँ पे पहले सीढ़ी की कहानी ही जान लेते हैं। सीढ़ी की कहानी भाई साहब बता रहे थे, मैंने कहा ये सीढ़ी की कहानी आप ही बताइए।
गाजीपुर के मशहूर शायर मासूम रज़ा साहब थे। वो अपने बचपना यहीं पर लिख के जो है कि नहीं शायरी वगैरह।
यहीं से शायर बने, मतलब जो आप शायरी सुनते हैं रजा जी की, वो यहीं से रचित है।
हाँ हाँ।
तब बात है विधानसभा चुनाव का, तो आप पब्लिक हैं, आपसे पहले जान लेते हैं सड़क, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार पे काम हुआ या नहीं हुआ। पाँच साल में ये बताइए, सड़कों का जाल बुनने का वादा था, गड्ढा मुक्त होने का वादा था, हुआ या नहीं हुआ?
बिल्कुल हुआ है भाई साहब। जाइए हाईवे देख लीजिए, जाइए वो जो सिक्स लेंथ बना है वो देख लीजिए, बनारस से जो जा रहा है वो देख लीजिए, गोरखपुर जंगीपुर होते हुए गोरखपुर जा रहा है उसको देख लीजिए। जाल का पूरा जाल का जाल बिछा है, जाल नहीं जाल का जाल बिछा है सड़कों का।
क्या कह रहे हैं
देखिए, ये हमारा जो इस समय सरकार है वो सबका साथ सबका विकास वाली सरकार है। ये किसी व्यापारी हो चाहे किसी मत का हो चाहे कोई भाव वाला नहीं है, किसी को कम हो चाहे सड़कों का जाल बहुत बढ़िया बिछा है।
आप? मुद्दे पे मैं कह रहा सड़कों का जाल बिछाए,
देखिए, हम व्यापारी हैं और व्यापारी को यही चाहिए कि उसका व्यापार के लिए जल्दी से जल्दी माल का आवागमन होना चाहिए।
ट्रांसपोर्टेशन बेहतर होगा तभी। हाँ, तो ये बताइए ग्रामीण अंचल में भी सड़कों का जाल बिछा,
बहुत बढ़िया हो रहा है ये। और।
थोड़ा बहुत बहुत थोड़ा बहुत। जैसे कहा जाए कि सरकार मेहनत तो करती है बट ये है कि नीचे स्तर तक फ़ायदा नहीं पहुंचता। करती है काम मगर सड़कें जो बहुत मेन है वो अभी तक नहीं बन पाई हैं।
क्योंकि अगर जंगीपुरा से गाजीपुर आने वाला रोड है वो दुरुस्त नहीं हुआ।
धीरे धीरे हो रहा है, धीरे धीरे हो रहा है मान्यवर।
हाँ कुछ तो है थोड़ा, लेकिन होगा होगा। अब मान लीजिए अभी जो है मेन सड़कें बन रही हैं, अब उसकी कनेक्टिविटी भी सही हो जाएगी।
गली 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 बन रही है।
जब मेन सही हो जाएगी तो कनेक्टिविटी भी सही हो जाएगी।
दुरुस्त है सभी रोड है,
सब रोड दुरुस्त है भाई साहब, कोई रोड ख़राब नहीं है, सभी रोड अच्छी है, सब पे चलने लायक है, आराम से चलिए, कोई परेशानी नहीं है। गड्ढा भी है तो कोई परेशानी नहीं है, हम लोग आराम से चल रहे हैं, कोई कष्ट नहीं है हम लोगों को चलने में। जी हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छी रोड है भाई साहब।
एकदम सब रोड सही है।
इससे अच्छी रोड तो कहीं मैं समझता हूँ वहाँ की चंडीगढ़ की भी रोड ऐसी नहीं होगी, इतनी अच्छी रोड है, चलने में एकदम तबीयत खुश हो जाती है, पसीना नहीं निकलता, एक्सरसाइज हो जाती है, पेट जिसका ज़्यादा निकला वो भी कम हो जाता है वाइब्रेशन से। जी हाँ अच्छा है, हाँ वेरी गुड।
अच्छा, इन्होंने कहा कि मतलब इनका व्यंग था कि सड़कों के पे ये अपना व्यंग रख रहे हैं, तो चलिए इनके मानना, इन्होंने कहा सड़क अच्छी है, इन्होंने कहा सड़क अच्छी नहीं है। सुरक्षा की बात होती है, लॉ एंड ऑर्डर।
सर मैंने हमने तो सड़क सड़क को ख़राब कहा ही नहीं सर।
मैंने कहा ठीक है आप एक्सरसाइज करते हैं उसी सड़क पे।
देखिए ऐसा है, जहाँ तक सुरक्षा की बात है, इस समय भयमुक्त सरकार है। जो सरकार ने व्यापारियों के लिए, आम जनता के लिए जो सुविधाएं दी हैं, उसमें ऐसे माफिया गायब हैं और यहाँ पर व्यापारी अपनी बहुत बढ़िया से अपना व्यापार कर रहा है, बिना डर बिना डर भयमुक्त
चैन से व्यापार कर रहे हैं कोई।
देहात में पहले देहात में जो गांव में लोग यहाँ के सराफा व्यापारी जो थे, दुकान पर जाते थे तो पाँच बजे बंद करके चले आते थे।
होकर के।
अब लोग आराम से सात बजे आते हैं। वो चीज़ खत्म हो गया जो पहले वाली बात थी।
लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त करने के लिए प्रदेश में सबसे ज़्यादा गाजीपुर में भी बुलडोजर चला, जिसका एग्जाम्पल बाहर सेटअप किया जाता है, सेट किया जाता है।
नहीं, लॉ एंड ऑर्डर के मामले में तो गाजीपुर अच्छा है, पहले भी था अच्छा और अभी भी अच्छा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जैसे मेरे भाई, बड़े भाई गुड्डू भाई ने बताया और ये केसी भैया ने बताया कि लॉ एंड ऑर्डर में काफ़ी अच्छा, मतलब कि मतलब भयमुक्त सरकार तो है, भयमुक्त माहौल है। आप आराम से दो बजे रात को भी निकलिए तो कभी आपको ये नहीं लगेगा कि कोई लूट लेगा मुझे, ऐसा नहीं है कुछ।
आप ये व्यापारी हैं आप लोग, तो एक बात है कि व्यापारी जीएसटी से बहुत परेशान है।
जीएसटी की जहाँ तक बात किया जाए, अभी नियरेस्ट में जो है, कल ही हम टीवी देख रहे थे, उसमें इस बार सबसे जोरदार जीएसटी जो है उत्तर प्रदेश से गया है। व्यापारी जब अच्छा व्यापार करेगा, भयमुक्त होकर करेगा, तो उसका रिटर्न भी अच्छा ही जाएगा।
यानी व्यापारी जीएसटी से खुश है, मतलब जो जीएसटी प्रणाली है उसे जो नाखुश होने का दावा था विपक्ष पार्टियों का, वैसा नहीं है।
नहीं, कुछ नहीं है।
ऐसा देखिए, जीएसटी हमारी सुरक्षा के लिए है और जीएसटी जो व्यापारी देता है उसका सुरक्षा भी है।
अच्छा, मतलब सुरक्षा है, जीएसटी सुरक्षा है।
अब बड़े भाई साहब लोग कह रहे हैं तो भाई सुरक्षा तो है ही है, पहले वैट में नहीं थी सुरक्षा, इसमें सुरक्षा है।
भाई साहब का नाम क्या है?
मेरा नाम डॉक्टर कमाल अहमद है।
अच्छा कमाल जी, लॉ एंड ऑर्डर आपको दुरुस्त लग रहा है, चूँकि अभी एक पार्टी,
हाँ, लॉ एंड ऑर्डर में देखिए सर, विकास की बात करें अगर जहाँ तक, तो विकास के नाम पे तो ज़ीरो हुआ है। बस एक ये गंगा ब्रिज को छोड़ करके, जहाँ तक मैं समझता हूँ गंगा ब्रिज को छोड़ के बाकी कोई भी काम जो धरातल पे दिखना चाहिए वो दिखा नहीं।
अभी तो आपने लॉ एंड ऑर्डर कहा दुरुस्त है।
हाँ, लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त है, उसमें तो कोई कमी नहीं है।
अच्छा, सड़क नहीं दुरुस्त है। और ये बताइए बिजली व्यवस्था कैसी है?
बिजली बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है।
आप बस ब्रिज कह रहे थे, अब दो चीज़ अच्छा आपने कह दिया।
चलिए अब बताते, आप खोलते जाइए, मैं पत्ता मैं भी खोलता जाऊंगा, आप भी पत्ता खोलिए।
स्वास्थ्य व्यवस्था, स्वास्थ्य व्यवस्था अच्छा ठीक है, बाकी ये बताइए स्वास्थ्य व्यवस्था लचर है?
स्वास्थ्य व्यवस्था लचर है।
आए?
स्वास्थ्य व्यवस्था
पहले से ज़्यादा डॉक्टरों की नियुक्ति अभी हुई है, मेडिकल कॉलेज भी खुला है।
देखिए
पिछले सरकारों में मेडिकल कॉलेज नहीं था, अब खुला है, अब बच्चे पढ़ेंगे, आगे निकलेंगे।
ये बताइए, डॉक्टर स्वास्थ्य केंद्र में मिलते हैं या नहीं मिलते हैं?
मिलते हैं, नहीं भी मिलते हैं, मिलते हैं, नहीं मिलते। इसलिए मैं इतनी सीमो साल मैंने बात किया, मानो हम लोग के डॉक्टर वो हमारे लिए है, हम उनके लिए नहीं है, वो मेरे लिए हैं।
अच्छा ठीक है, ये बताइए अंदर अगर जाइए अगर किसी बीमारी के लिए तो डॉक्टर मिलते हैं?
जी बिल्कुल, कई जगहों पे डॉक्टर मिल जाते हैं, लेकिन
स्वास्थ्य केंद्र की बात कर रहा हूँ, जो सरकारी स्वास्थ्य केंद्र है।
जी देखिए, स्वास्थ्य केंद्रों की स्थिति बदतर है यहाँ जनपद में। अगर मैं बात करूँ स्वास्थ्य सुविधाओं की तो स्थिति ये थी कुछ ही दिन पूर्व कि यहाँ न एक भी सर्जन थे न अन्य डॉक्टर थे, लेकिन हाँ मेडिकल कॉलेज खुलने से कई सारे बदलाव आए हैं, कई सारे डॉक्टर आए हैं। देखिए, अगर सरकार को कहीं फेल्योर मानेंगे तो वो रोजगार का मसला होगा जिस पर सरकार फेल्योर है। उसके बाद शिक्षा को लेकर भी कहीं ना कहीं सरकार फेल्योर है, लेकिन अगर सुरक्षा की बात करेंगे तो इस मामले में सरकार बेहतर कार्य की है। वहीं रोड के मामले में भी सरकारों ने एक बेहतर कार्य किया है, चाहे वो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे हो या फिर अन्य रोड।
एक 80 साल के बुजुर्ग का कूल्हे का प्रत्यारोपण गाजीपुर मेडिकल कॉलेज में हुआ है, तो शुरुआत हुआ है, अब, अब तुरंत कोई चीज थोड़े हो जाएगा। सरकार ध्यान,
मतलब शुरुआत हो गया, कुल्ले का ऑपरेशन।
शुरुआत हो गया और अच्छा हो रहा है, पहले से अच्छा हो रहा है।
देखिए
अब तो ये काल यहाँ पर जो है, जहाँ पहले पुराना जो हम लोग का हॉस्पिटल था, अब वो भी बंद करके बहुत ही अच्छे तरीके से बंद करके बहुत जल्दी जो है कि नहीं फिर से उसमें सेवाएं शुरू हो रहा है। हम लोगों को जो पहले दूर,
पहले से अच्छा है सुरक्षा हाँ हाँ पहले से बहुत बढ़िया ठीक है।
अरे चलिए एक चीज और आप लोग से जान लें।
जो पहले हम लोग दूर जाते थे यहाँ से।
किसके सरकार में यहाँ से गया है ये स्वास्थ्य व्यवस्था जो आप बता रहे हैं? यहाँ से उठ के पुराना हॉस्पिटल चला गया, किसके शासनकाल में गया?
शासन से क्या मतलब है?
सपा
शासन से क्या मतलब है?
सपा की सरकार थी, सपा ने उसको उठा के वहां पे ले जाके
तो वो मंत्री जी तो आज भाजपा में आ गए ना, वो मंत्री जी आज भाजपा में आ गए।
मंत्री जो तो दल बदलू थे, वो बदल के इससे उधर से जा रहे हैं,
नहीं जाएगा, उस सरकार का अगर इसमें विलय हो जाएगा तो आप क्या कहेंगे?
आखिर सुविधा तो मिल रही है, सुविधा तो दी ना।
नहीं नहीं, ये कोई बात नहीं हुई।
भाजपा में चले गए, तो उनका क्या है?
तो क्या ये सरकार काम नहीं कर रही है?
क्या स्वास्थ्य स्वास्थ्य में क्या कर रही है बताइए?
लचर है स्वास्थ्य व्यवस्था। चूंकि मैं मेडिकल लाइन से हूँ तो मैं जानता हूँ स्वास्थ्य व्यवस्था। सर एक मिनट प्लीज, मैं आपकी बात मैंने काटा नहीं ना, मैंने आपकी बात नहीं काटी है।
नहीं डॉक्टर साहब है, डॉक्टर डॉक्टर है, बताएंगे पहले। हाँ
देखिए आपका आपका वो क्या है क्या नहीं, लेकिन मैं तो अंदर तक घुस के देख रहा हूँ सर, स्थिति बहुत बुरी है, बहुत दयनीय स्थिति है। स्वास्थ्य व्यवस्था वाकई में जिसको बोला जाए कि जो स्थिति जो बदतर हाल है, इस समय बदतर हाल है।
अभी आपसे ये सवाल जो मेरा था कि ये कि अगर कोई आपने दवा लिखवाई डॉक्टर से तो अंदर मिलता है या बाहर मिलता है?
दवा तो
सब बाहर मिलता है। आप
इंजेक्शन यहाँ के कंपाउंडर कहते हैं, आप जाके सर्वे कर लीजिएगा कि अगर इंजेक्शन का और टेटनस का बना के जाता है बिल तो छः महीने में आता है इस हॉस्पिटल में।
आप एक पर्चा बनवाइए वहाँ पे और देखिए कि कितनी दवाएं मिलती है, जो भी दवा होगी सारी डॉक्टर द्वारा बाहर लिखी जाती है।
मिलती है, कोई दवा हॉस्पिटल में नहीं मिलती।
अंदर नहीं मिलती है?
अंदर भी मिलती है, बाहर भी मिलती है, दोनों जगह मिलती है।
दोनों जगह देखिए ऐसा है, एक मिनट, एक मिनट देखिए, ऐसा है उसमें लिखा जाता है उसको अगर किसी बढ़िया, मान लीजिए हमने कहा कि हमको बढ़िया दवा लिख दीजिए, तो डॉक्टर का स्वभाव है कि वो बाहर से लिख देगा।
दवा अंदर नहीं मिलेगा।
अंदर जो दवा रहेगी उपलब्ध रहेगा, जो
उपलब्ध है।
नहीं, मिलता है, जहाँ माध्यम बना मिलना ही मिलना है।
तो अंदर नहीं मिली
अंदर नहीं मिलता है।
ऐसा है कि जब हम हॉस्पिटल जाते हैं अब पर्ची कटाते हैं, जो अस्पताल में दवा होती है वो मिलती है, जो नहीं रहती वो बाहर से लिखती है।
चलिए ठीक है। अच्छा ये
जाता है, ये सही है।
जो भी दवाएं मिलती है हॉस्पिटल से, अगर बाई चांस इन केस मिल भी जाती है तो सबसे थर्ड क्वालिटी की दवा रहती है।
ये बताइए विधानसभा चुनाव में महंगाई मुद्दा है या नहीं है?
नहीं, महंगाई तो है।
नहीं, महंगाई मुद्दा नहीं है। कोविड को देखते हुए जैसे सरकार ने महंगाई को नियंत्रण में रखा है, बाकी सरकारें फ्लॉप कर जाती। जितनी दो साल से कोविड झेल रही है आम पब्लिक, लेकिन फिर भी सरकार ने अपनी ग्रोथ रेट को, महंगाई दर को बचा कर रखा है। आप पता कर लीजिए यूपीए सरकार में।
हाँ, महंगाई मुद्दा नहीं है।
नहीं, महंगाई मुद्दा
नहीं, महंगाई
ऐसा है कि कोरोना काल में दो साल तीन साल से कोरोना साल दो साल से चल रहा है, उसमें जो है
सरकार क्या सरकार क्या करेगा? इतने
मुद्दा है।
भी सरकारों में महंगाई थी, आज के भी सरकार में महंगाई है।
क्या कह रहे हैं महंगाई मुद्दा?
महंगाई का एक मिनट, एक मिनट,
आराम से बात करेंगे तो सही बात। महंगाई मुद्दा है।
महंगाई पे सरकार पूरी तरह से फेल है और महंगाई और बेरोजगारी एक नंबर पे जा रही है पूरे प्रदेश में।
महंगाई की बात करिएगा तो आप कोई गरीब, एक मिनट, कोई गरीब आदमी,
हो चुके हैं
महंगाई मुद्दा है इतना लंबा मत
बिल्कुल हंड्रेड टेन परसेंट महंगाई मुद्दा है,
है या नहीं है?
बहुत बड़ा मुद्दा है महंगाई, बहुत बड़ा मुद्दा है,
बहुत बड़ा मुद्दा है।
अपने शो के यहाँ पे ठीक है, थोड़ा सा दूर हो जाइए। ये बताइए, अब आपके पास आ रहा हूँ, विधानसभा चुनाव 2022 में आपके लिए अहम मुद्दा क्या होगा?
बेरोजगारी और महंगाई।
ठीक है, आपके लिए?
बेरोजगारी, महंगाई।
आपके लिए?
ऐसा है कि बेरोजगारी,
अभी तक आप प्रदेश सरकार से खुश थे, लेकिन बेरोजगारी महंगाई मुद्दा है।
सुनिए, बेरोजगारी बोल रहे हैं, बेरोजगारी अभी जो हुआ है कोरोना काल से, इसी से हुआ है ये।
बच्चों का शिक्षा कंप्लीट हो गया है, गवर्नमेंट की तरफ से जॉब नहीं मिला, बेकार पड़े हुए हैं।
रोजगार। ठीक है, अच्छा, मुद्दा कर रहे हैं।
मुद्दा ऐसा है कि बेरोजगारी तो है, लेकिन बेरोजगारी पर भी सरकार ध्यान दे रही है।
बेरोजगारी पर क्या है सरकार ध्यान दे रही है, ये बता दीजिए। कितने लोगों को सरकार ने नौकरी दी हमको ये बताइए आप, क्या दिया है?
मैं मुझे गवर्नमेंट से मुझे गवर्नमेंट से लैंड अलॉटमेंट हुआ इंडस्ट्री लगाने के लिए, इंडस्ट्री लगाने के लिए मुझे लैंड गवर्नमेंट से अलॉट हुई।
लोनिंग के लिए जब पीएमईजीपी प्रधानमंत्री स्वरोजगार योजना के तहत मैं गया हूँ तो वहाँ पे कोई ऐसा बैंक नहीं है जो सीधे कह दे कि हाँ हम आपको फंडिंग करेंगे। क्यों नहीं फंडिंग करेंगे? क्योंकि हमें ऊपर से आदेश नहीं है। उधर प्रधानमंत्री जी चिल्ला रहे हैं कि हम सबको दे रहे हैं कि भाई अपना self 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 depend हुई है, सेल्फ डिपेंड हुई है, थोड़ा दूर रखें तो सेल्फ डिपेंड सेल्फ डिपेंड जब बैंक बैंक के पास जाते हैं, बैंक कहता है कि हमको ऊपर से आदेश नहीं है।
आदेश नहीं। हाँ
डॉक्टर कमाल की ये बात सही है, मैं भी उसी से पीड़ित हूँ, ये बात सही है। दो दो बच्चे इंजीनियरिंग करके कंप्लीट हैं, अभी बे, बेरोजगार बैठे हैं।
ठीक है, एक भाई साहब थे जो सोच रहे थे, सोच लिया आपने?
जी।
क्या था, क्या रहेगा मुद्दा?
बेरोजगारी मुद्दा।
बेरोजगारी मुद्दा। इन्होंने अपना सोच लिया। यहाँ हम गाजीपुर में थे, सदर विधानसभा में पब्लिक से बात कर रहे थे, उनसे उनके मुद्दे जानने थे। इनका कहना है बेरोजगारी और महंगाई मुद्दा रहेगा, विकास हुआ है, स्वास्थ्य व्यवस्था पे काम होना बाकी है, सड़कों पे काम हो गया, सुरक्षा पे बहुत काम हुआ है। अब विधानसभा चुनाव 2022 बताएगा कि गाजीपुर की जनता चुन के किसे लखनऊ विधानसभा पहुंचाती है। कैमरा पर्सन राहुल के साथ ब्रजेश तिवारी, India TV, गाजीपुर।